पुल तूटने के चलते होली मार्क पर पांचवे दिन बुधवार को हलके वाहनों के आवाजाही आरम हो गई है लोग निर्मानवे भाग ने यहाँ पर वैकल्पिक सड़क का निर्मान कर हजारों के अबादी को ये राहत प्रदान की है लोणा में भी अस्थाई पुल का निर्मान कर लोगों का पैदल आरपार होना शुरू हो गया है बता दे कि शुकरवार शाम को होली मार्क पर सित चौली वैली ब्रेज तूट गया था जबकि शैनिवार मध्य रातरी बाद लोणा पुल फूसखलन की जद में आकर गिर गया था जिसके चलते होली घाटी का संपर्क शेश विश्व से कट गया था एडियम भरमौर नरेंदर चोहान ने कहा कि होली के लिए वेकल्पिक सडक से हलके वहनू की आवाजाही आरंब करवादी है जबकि लूना में भी यात्रियों के लिए अस्थाई पुल से आवाजाही शुरू करवादी है दिवे हिमाचल टीवी के लिए भरमौर से अज़े शर्मा के रिपोर्ट केहते हैं हिमाचल की वादियों में काफी राज छुपे है ये हिमाले पर्वत हमें हजारों साल से विश्वास देते रहे हैं सुरक्षा का वैसे ही आपके अपने पर्माजुलस पचास सालों से भी ज्यादा वर्षों से आपके विश्वास पात्र रहे हैं और लाते रहे हैं भरोसे की मुस्खताहट पांच लाग से भी ज्यादा हे माचली चैरों पे उनके बनाए आभुशनों की शुदता के लिए सही कीमत के लिए सोने के आभुशनों की वापसी पर कोई भी कटौती ना करने के लिए हीरों के जवारातों पर पांच प्रतिशक अधिक दिनागी की गैरंटी के लिए और तो और पांच सेंट तक के हीरे अगर गिर भी जाएं तो उन्हें बिल्कुल मुफ्ट पदलने के लिए और जीवन भग मुफ्ट मरंबत की गैरंटी के लिए सारे हिमाचल में और कही इतनी सुविधाएं एक छट के नीचे कहा मिली है इनका पांच हजार स्क्वेड पुट से भी बड़ा शानदार शोरू स्वयम ही आपको अमंत्रत करता है एक लंबे रिष्टे की शुरुवात करने और उस रिष्टे को जीवन भर कायम रखने के लिए हमारे हिमाचल की सुन्दरता जो देश के लाखों लोगों को खीच लाती है अपनी ओप फिर आप कहीं और क्यों जाए जब आपके पास है आपके अपने बर्माजोंदस